If you appreciate my efforts, then subscribe my channel and for video notification, please click the bell icon. Hello, Namaste, How are you all today? आज की जो मेंदी है, वो मेरी बेटी की दुसरी एक फ्रेंड है, उसके हाथों में लग रही है. उसको बहुत सिंपल सी थोड़ी सी मेंदी चाहिये हुई थी. तो हमने एक पिकोग हैड बनाया है, रिस्ट के ऊपर. और फिर उसके उपर लोटस की हमने रिवर्स नेगेटिव जो एलिमेंट है, उसका इस्तमाल किया है. और पाम में इंट्रिकेट फ्लावर और एक बॉर्डर और एक गल्फ का फ्लावर. बहुत ही ये सिंपल डिजाइन है, लेकिन अगर किसी को फैंसी वाली डिजाइन चाहिए हो, बहुत कुछ ज़्यादा ना भरवाना चाहिए हो, तो इस तरह की डिजाइन आप बना सकते हो, बहुत ही खुबसूरत लगेगी. ये तो रही आज की डिजाइन के बारे में, अगर आपको याद होगा, तो दो हफ़ते पहले मैंने एक वीडियो अपना पोस्ट किया था, इंडो अरेबिक डिजाइन का, इस वीडियो के दौरान बाचित करते हुए, मैंने आप लोगों को कहा था, कि मैं अपने बारे में ह आप लोगों को पूछा था, कि आप लोगों की जिन्दगी में मेंधी किस तरह से आई, किस तरह से वो जुड़ी, और मैं जानना चाहती हूँ, कि आप अपने बारे में भी हम सबसे शेर करें, क्योंकि मैं जानती हूँ, कि कई वाकिये ऐसे होते हैं, जो बहुत ही inspiration वाले ह लिए तो उनको भी उस वाकियों से, उस experiences से inspirations मिल सकती है, तो इसलिए मैंने आप लोगों को पूछा था, कि आप भी अपनी जिन्दगी से जुड़े हिसे हिस्से को हमारे साथ शेर करें, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे inspiring incidents जो वाकिये हैं, उनकी जिन्दगी की वो हम के साथ share करूंगी, क्योंकि मुझे लगता है कि ये बहुत ही interesting है और inspiration वाले भी है, तो मैं शुरुआत करना चाहूंगी, पुन्नीमा बिसरिया, जो हमारी बहुत ही regular viewer है, और उन्होंने अपना जो वाकिया हमारे साथ share किया है, मैं उनकी जुबानी, उन्होंने जो लिखा ह वही आप लोगों के साथ share करना चाहूंगी, आप ध्यान से उसको सुनिएगा, बहुत ही interesting ये वाकिया है, किस तरह से एक simple सी मुलाकात आपकी जिन्दगी में एक बदलाव ला सकता है, ये आपको इस वाकिय से पता चलेगा, तो पुन्नीमा जी बताती है कि वो पहले job करती थी, बट सम family problem के कारण उनको service छोड़ देने पड़ी, और उस दोरान time pass के लिए वो अपनी hobby को increase करने में अपना time span करने लगी, और एक दिन जब वो अपने pouch में बैट के अपने हाथों पे मेंदी लगा रही थी, तब एक परिचीत लेडी वहाँ पे आ गई, और उनसे पुर्णिमा जी को बोला कि आप मेरे हाथों में मेंदी लगाईए, तो पुर्णिमा जी ने उन्हें भी मेंदी लगा दी, और वो लेडी मेंदी लगा कर एक पालर में गई, तो उन्होंने उस लेडी से पूछा, वो पालर वाली लेडी ने जो पुर्णिमा जी को मिलने आ पुण्निमा जी से बात की तुम मेंधी लगाना पसंद करोगी वह पालवाली लेडी ने पुण्निमा जी को पूछा किया क्या आप professionally मेंधी लगाना पसंद करोगी क्योंकि तुम्हारा इसे time भी पास हो जाएगा और तुम्हें पैसे भी मिलेंगे और पुर्णिमा जी ने हा कर दिया और लेकिन फैमिली से पूछना अभी बाकी था लेकिन उनको फैमिली से भी ये मनजूरी मिल गई और वो पुर्णिमा जी बताती है कि आज से 15 साल पहले उन्होंने सिंगल हैं एक हाथ मेंधी लगाने के 15 रुपे लिये थे और फर्स ब्राइडल मेंधी के उन्होंने साड़ी 300 रुपे लिये थे और इस तरह से मेंधी उनकी जिन्दगी का बहुत ही अहम हिस्सा हो गई तो इससे आपको पता चलता है कि कभी भी पुर्णिमा जी ने अपने सपनों में भी नहीं सोचा होगा कि वो मेंधी को as a profession अपनाएगी वो सिर्फ अपना time pass करने के लिए अपने shock को improve करने के लिए बस ऐसे ही वो मेंधी लगा रही थी और किस तरह से एक अंजानी से एक मुलाकात एक परिचित व्यक्ति आई मेंधी लगा के गई और फिर पुरी एक कहानी हो गई तो इससे पता चलता है कि हमारी जिन्दगी में अगर कुछ अच्छा होना होता है तो वो होके रहता है लेकिन उसके लिए हमें भी अथाक प्रयक्त न करने पड़ते हैं पुर्णी मा जी ने गिव अप नहीं किया इस अपॉच्यूनिटी को तुरंथ ही पकड़ लिया और उनकी जिन्दगी में एक बहुत ही सुहानी सी कहानी इस तरह से मेंधी के तौर पे जुड़ गई तो जो भी लोग इस तरह से अपने like confusion में है क्या करे क्या ना करे लेकिन आपको मेंधी आती है आप उसको explore करना चाहते हो तो definitely बैठे मत रहे एट लिस कोशिस करके देखे अगर ये आपका रास्ता है आपकी मंजिल के और जाने जाने वाला रास्ता है तो definitely आपको वो कही न ना करना आपके हाथों में है तो definitely अगर आपके पास भी आपकी खुद की कोई story है तो हमारे साथ definitely share कीजिएगा क्योंकि उनसे बहुत सारे लोगों को inspiration मिल सकती है Thank you Purnima ji आपकी इतनी interesting और inspiring story हमारे साथ share करने के लिए और इस तरह आप भी हमारे बनते हैं आज के featured artist Hello everyone, today I am applying very simple mandy design on my daughter's another friend's palm She wanted very simple design so I created very simple peacock head and on top of that I layered with reverse negative element with lotus She wanted very simple that's why for palm also we created very simple corner with intricate filler element than gulf flower and connected slanted border So this design is very simple you can use this design for any party functions like where people don't want very elaborated design but something simple and intricate this type of designs are very much ideal for that With that I want to talk about some inspiration story about our viewers If you remember two weeks back I uploaded one video about Indo-Arabic mandy design and during that video I asked all of you that I always keep sharing my life story related mandy to all of you but I ask all of you that if you have interesting story related mandy please do share with us like how mandy enter into your life if you have inspiring story do share with us and many of my viewers have shared their very interesting exciting inspirational story life experiences with all of us So I thought I should share those stories with all of you because that could be you know life changing life changing experience for other people like taking inspiration from someone else's life and it could be a life changing experience for you So I am going to share those stories one after another whenever I have time with all of you So I am starting with Purnima Bisarya's story because I found her story is like a very interesting and very different like how one simple incident can change your entire life So in Purnima's words she used to do job before but because of some family problems she had to leave her job and during that time to pass her time to kill her time she was concentrating on her on her hobby so she was spending more time like creating doing stuff those are related to her hobbies and mandy was one of them so one day what happened she was sitting in her porch the garden area of her house and she was applying mandy on her own hand and at the same time one lady like lady she knew came to meet her and when she that lady saw that Purnima was applying mandy on her own hand so that lady asked her can you apply mandy on my hand so Purnima like was practicing her mandy she was delighted to do so so she said okay fine I will apply mandy for you so once that lady had a mandy done that lady went to some parlor so she had some appointment with parlor so that lady went to that parlor so the parlor lady saw that mandy and that parlor lady liked that work a lot and she inquired about the artist so that lady gave information about Purnima ji so the parlor lady contacted Purnima ji and called her over and discussed about all these things and that she offered that will you be like she offered Purnima ji that are you interested doing mandy as a professional Purnima ji was shocked because she never thought that it could be her professional but she was excited too so she actually accepted the offer though she did not ask her family at that point but her family gave her permission to do mandy as a profession and then rest is a history she is saying that 15 years back when she started as a henna artist she got 15 rupees for one single hen and her first bridal mandy she charged 350 rupees and now she is professional henna artist so from that we can see how one simple incident one guest came to meet you and everything else has changed she never thought in her dream that henna could be her professional life but now henna is her profession so from her life story we can take inspiration that small incidents like this can be life changing just you have to watch what is where is your life is taking you you have to just wait for that indications but at the same time you have to put your hard work to achieve your dream so thank you Purnima ji for sharing your inspirational story with us and if you all of you if all of you have your stories or experiences do share with us because that could be life changing experience for someone else so thank you everyone i hope you all would have loved my this design so don't forget to like comment and share our video see you everyone thank you take care bye bye stay blessed stay inspired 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 झाल झाल